एक कैटरपिलर का एक बटरफ्लाई में तब्दील हो जाना डेवलपमेंट कहलाता है और एक छोटे से बीज का एक फलदार दरख्त में तब्दील हो जाना डेवलपमेंट कहलाता है। और इसी तरह से एक ओवा और एक स्पर्म का मिलकर एक नौज़ायद बच्चे को में तब्दील हो जाना भी डेवलपमेंट कहलाता है। It means development is the process of becoming bigger, stronger and better. मैं हूं Shaheed Ali Hasrath, फिर से हाजिर हूं Child development and pedagogy का एक और वंडरफुल सेशन लेकर। तो चलिए आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं DIMENSIONS OF DEVELOPMENT के बारे में कि वो क्या चीज़ें हैं जो डेवलपमेंट के डायमेंशंस के ज़ेर असर आती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिज़िकल डेवलपमेंट के बारे में और मोटार डेवलपमेंट के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे कॉग्निटिव डेवलपमेंट किसे कहते हैं और इमोशनल एंड सोशल डेवलपमेंट का इम्पैक्ट किस तरह से होता है, लैंग्वेज डेवलपमेंट क्या है और साथ ही साथ मोरल डेवलपमेंट पर भी हम बात करने वाले हैं। अब आपके जहन में एक सवाल आया होगा कि ये डायमेंशंस या इन डायमेंशंस के बारे में हमें जानना क्यों ज़रूरी है। तो मैं आपको जवाब दे दूं कि ये DIMENSIONS OF DEVELOPMENT जो हैं ये किसी भी पर्सन की लाइफ या ज़िंदगी पर डायरेक्ट असरअंदाज होते हैं उसके ओवरऑल डेवलपमेंट पर। तो उसकी जो कंप्लीट पर्सनालिटी का जो डिज़ाइन होगा, उसकी शख्सियत की जो तैयारी होगी, वो उस पर ये डोम ये डोमेन्स या डायमेंशंस का रास्त असर होता है, डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है। इसीलिए इसके बारे में जानना ज़रूरी है। और पेरेंट्स और टीचर्स को क्यों जानना ज़रूरी है, ये भी एक सवाल है। और ये वो सवाल है जो आपके TET से, जो आपके क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड। तो इन स्टेजेस या डायमेंशंस को पेरेंट्स और टीचर्स अगर समझ जाएं तो वो किसी बढ़ते बच्चे को बेहतर तौर पर समझ सकते हैं और इन स्टेजेस के मुताबिक अगर वो कहीं किसी मुश्किल से जूझ रहा हो या कोई परेशानी में हो तो उसकी बेहतर तौर पर मदद कर सकते हैं। तो ये तो थे क्यों ज़रूरी है कि दो सवालात। चलिए अब हम डिटेल में वन बाय वन देखते हैं, from physical development to moral development. Video काफ़ी लंबा होने वाला है, have patience, video को लास्ट तक देखें। और जो लोग नए हैं उनसे गुजारिश है, जो लोग पहली बार वीडियो देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको latest videos child development pedagogy और DSC या TRT के ताल्लुक से नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं एक एक को लेकर तफसील से।
तो हम इन तमाम डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट या DIMENSIONS OF DEVELOPMENT को इन पांच डिफरेंट सब हेडिंग्स के ज़रिए से समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लेते हैं फिजिकल डेवलपमेंट, जिसको हम physical growth, speed and pattern, mechanism क्या है उसका, और पॉपुलेशन डिफरेंसेस क्या है फिजिकल डेवलपमेंट के, और साथ ही साथ इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या है, इस बारे में भी हम बात करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो एक सवाल से हम शुरुआत करते हैं कि व्हाट इज़ फिजिकल डेवलपमेंट। शायद आपके जहन में भी एक सवाल ज़रूर आया होगा। आप याद रखिए, जितने ज़्यादा सवाल आपके जहन में आएंगे उतना ज़्यादा आप पूछेंगे, और जितने ज़्यादा सवाल आप पूछेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे, जितना ज़्यादा सीखेंगे उतना आपका सबकॉन्शियस माइंड उसको स्टोर करेगा, और जितना ज़्यादा स्टोरेज होगा उतने ही ज़्यादा आंसर्स सही या करेक्ट जाएंगे, और फिर आपका स्कोर 100% हो पाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं सवाल के साथ कि व्हाट इज़ फिजिकल डेवलपमेंट। तो इसका जवाब ये है कि physical development is the physical growth from childhood to adulthood and also the growth of, uh, gross motor skills and fine motor skills. यानी फिजिकल ग्रोथ क्या है, फिजिकल डेवलपमेंट है, तबई नशोनुमा है, जिसमें न सिर्फ, अ, बचपन से लेकर जवानी तक जो डेवलपमेंट या नशोनुमा होती है वो फिजिकल डेवलपमेंट कहलाती है, जिसमें आपके फाइन मोटार स्किल्स और ग्रॉस मोटार स्किल्स दोनों का भी ग्रोथ होना शामिल है। ठीक है, और एक और जो कॉमनली वन लाइन जो डेफिनेशन है, अ, फिजिकल डेवलपमेंट का, वो ये है कि, कि physical development is the progress of a child's control over his body. यानी फिजिकल डेवलपमेंट क्या है, एक बच्चे का अप, वो प्रोसेस है जो एक बच्चा अपने बॉडी पर फुल्ली कंट्रोल कैसे हासिल करता है, क्रॉलिंग से लेकर एक अडल्टहुड तक, एक जवान आदमी तक, उनफुआन शबाब जिसे कहते हैं, तब तक अपने पूरे बॉडी पर कंट्रोल हासिल करने का नाम फिजिकल डेवलपमेंट कहा गया है। ठीक है, तो चलिए हम आगे बढ़। तो एक आम हिंदुस्तानी बच्चा जो पैदा होता है वो, अ, 2.5 टू 3.5 किलोग्राम वज़न के साथ पैदा होता है, जिसकी आम लंबाई आमतौर पर 50 सेंटीमीटर हो सकती है। तो ये जो, अ, फुल साइज़ अडल्ट में तब्दील होने के लिए मुख्तलिफ़ अदवार से गुज़रता है और 15 तक 20 साल में एक मुकम्मल जवान बन जाता है। तो इसी तरह से, अ, जो आप देखें कि बचपन में बच्चों का सर बड़ा होता है और जिस्म छोटा होता है। तो लेकिन जैसे जैसे वक्त के साथ साथ वो उसमें तब्दीली वाक़ होती है और जिस्म यानी बाद में सर डेवलप्ड और छोटा होता है और जिस्म का जो टॉर्सो जिसे कहा जाता है, ये लफ्ज़ याद रखें, torso means the main part of your body except arms and legs. तो ये अब आइए देखते हैं speed and pattern of physical development. Physical development का स्पीड और पैटर्न क्या होता है अगर हम बात करें तो ये जो स्पीड और पैटर्न है नॉट यूनिफॉर्मल इन साइज और प्रोपोर्शन, यानी हर एक में एक यूनिफॉर्मिटी या एकसानियत नहीं पाई जाती है। साइज़ में बड़ा होने में या प्रोपोर्शन में बड़ा होने में यूनिफॉर्मिटी नहीं होती। कोई ड्वार्फ हो सकता है, कोई टॉल हो सकता है, यानी it depends on the genetic influence और the hereditary things which affect on the speed and pattern also. तो यहाँ पर आप देखिए दूसरा है uh, जो स्पीड होगी डेवलपमेंट की, rapid after birth then slow down, यानी जैसे ही uh, पैदाइश के पहले महीनों में स्पीड डेवलपमेंट की जो स्पीड या रफ्तार होगी वो तेज़ होगी और फिर आगे जाते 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 थोड़ा सा स्लो डाउन होगी। तो इसे कहेंगे रैपिड आफ्टर बर्थ, यानी speed of development rapid after birth, then after few months it slow down. ठीक है, और इसी तरह अगर आप देखें यहाँ पे एक कंफ्यूजिंग पॉइंट है कि weight doubles in first four months, जो पहले चार महीने होंगे उसमें वेट डबल हो जाएगा। फॉर एग्जांपल एक लड़के की या एक लड़की की पैदाइश तीन किलोग्राम से होगी, अगर वो तीन किलोग्राम वजन लेकर पैदा होगा तो इन फोर मंथ्स वो सिक्स किलोग्राम हो जाएगा चार महीने में। और इसी तरह से by the end of twelve months वो छः से बारह यानी कि डबल हो जाएगा बारह महीनों में। तो इसी तरह यहाँ पे एक छोटा सा कंफ्यूजन ये है कि फिर क्या वो बारह से चौबीस महीने में आ, यानी कि ट्रिपल या उससे और ज़्यादा हो जाएगा, क्वाड्रपोल जिसे कहते हैं, तो ऐसा नहीं है क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा स्लो डाउन होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे आपको यहाँ एक कंफ्यूजन क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये देख करके, क्या 12 से 24 महीने में उसका वजन और दुगना हो जाएगा या नहीं, तो यहाँ पे थोड़ा सा स्लो डाउन होगा। ठीक है, तो this is the speed and pattern of physical development. अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मैकेनिज्म। अगर हम देखें तो genetic factors play a major role in determining growth rate and proportion and also characteristics. तो यहाँ पे हर बार एक की वर्ड आ रहा है, गौर कीजिए, and that is the genetic factor. जी हाँ, जेनेटिक फैक्टर बंदे के ग्रोथ रेट को डिटरमाइन करने में, प्रोपोर्शन को डिटरमाइन करने में और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को डिटरमाइन करने में एक अहम रोल अदा करता है, ये बात आप जान लें। और उसी तरह से तो जो जेनेटिक फैक्टर्स होंगे वो मैक्सिमम ग्रोथ यानी कि जितना उसका जो तवारुसी या हेरिडिटरी जो कैरेक्टरिस्टिक्स पेरेंट्स के थ्रू आए हैं तो उसको मैक्सिमम लेवल तक ग्रोथ करने की पूरी कोशिश करता है उसका जेनेटिक फैक्टर। और अगर आप इसी तरह से देखें तो बाज़ फैमिलीज़ में तमाम बंदे वेल बिल्ट और अच्छे होंगे, लेकिन उनमें से कोई एक थोड़ा सा लीन दुबला पतला या उनसे वो जो फैमिली पैटर्न से थोड़ा डिविएट होता हुआ नजर आएगा। तो आपके मुशाहिदे में या ऑब्जर्वेशन में ये बात आई होगी शायद, आई ना? अगर आई है तो हमें आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा कि ऐसा क्यों होता है। तो चलिए मैं थोड़ा सा आपको क्लू दे देता हूँ कि जो पुअर न्यूट्रिशन, डिसीज़ या इंजरी। तो आइए हम देखते हैं population differences as per physical development क्या हो सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि बस फैमिलीज़ में uh, तकरीबन सभी लोग काफ़ी सारे लंबे चौड़े या टॉल होते हैं। तो अगर आप उनके बच्चों को पैदाइश के वक्त या चाइल्डहुड में अगर आप देखें तो वो बच्चे कंपेयर टू अदर्स या नॉर्मल पॉपुलेशन से उनका जो बर्थ के टाइम पर भी जो हाइट होगा वो कंपेयर टू अदर चिल्ड्रन थोड़ा सा ज़्यादा होगा। I mean ethnic group that are tall in adulthood they show the longer children at the birth also, तो उनके बच्चे भी थोड़े से लंबे होंगे। तो इसी तरह अगर आप देखें तो malnutrition population shows shorter growth या शॉर्टर स्टैचू। तो जिनको बैलेंस डाइट ना मिला या उनको मुतवाज़न ग़िज़ा ना मिली हो तो ऐसे पॉपुलेशन भी, ऐसा पॉपुलेशन उनका जो ग्रोथ रेट होगा और जो ग्रोथ रेट होगा वो शॉर्ट हो जाएगा, कम नज़र आएगा। और इसी तरह से अगर पुअर इन्वायरमेंटल कंडीशन हो तो इसमें there are chances of delay in puberty and also secondary sexual characters. तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स क्या हैं कि यानी उनफान शबाब या जवानी के वक्त समझिए कि जो लड़के होते हैं उनमें मूछ का निकल आना, दाढ़ी का निकल आना, आवाज़ का भारी होना, ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और इसी तरह से गर्ल्स के अंदर भी आवाज़ में नखाहत होना और इसी तरह बालों का बड़ा होना और दीगर जिस्मानी तब्दीलियाँ आती हैं। तो तो डिफ्रेंशिएट कर तो ये डिफ्रेंशिएट करती हैं मेल को फीमेल से, that is called secondary sexual characteristics. तो वो भी डिले होंगे पॉपुलेशन डिफरेंसेस में अगर हम देखें, if the environment is poor and if the population is malnutrition या उनको ग़िज़ा अच्छी ना मिली हो तो भी ये जो डेवलपमेंट, फिजिकल डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है उसमें फ्लक्चुएशंस आ सकते हैं। ठीक है। और अगर हम लास्ट पॉइंट अगर देखें, इंडिविजुअल डिफरेंसेस देखें, तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस आपको चाइल्डहुड में समझ में नहीं आएंगे, आप समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि एट द चाइल्डहुड और majority of the children shows the same pattern. तो लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो एनवायरमेंटल फैक्टर्स है, तो ये वो फैक्टर्स हैं जो हमने पिछले वीडियो में भी देखे थे कि एनवायरनमेंट और हेरिडिटी किस तरह से किसी इंडिविजुअल के या किसी शख्स के या किसी फ़र्द के या किसी बच्चे की ज़िंदगी पे किस तरह असर डालती है। तो डेवलपमेंट में भी strongly influence by individual differences. तो ये जो डेवलपमेंट है इस पे इंडिविजुअल डिफरेंसेस स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस यानी ये जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस है ये किसी फ़र्द के डेवलपमेंट पर रास्त असरअंदाज होते हैं। ठीक है, ये तो था फिजिकल डेवलपमेंट। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं चलिए हम आगे बढ़ते हैं और हमारे DIMENSIONS OF DEVELOPMENT का दूसरे डायमेंशन मोटार डेवलपमेंट के बारे में कुछ और मालूमात हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए हम इसको चार डिफरेंट एरियाज में बात करेंगे। Number one is physical growth and mechanism, population differences and individual differences में हम इसको तकसीम करते हैं और इसे पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मोटर डेवलपमेंट जो होगा वो अर्ली लाइफ में यानी आफ्टर बर्थ बहुत रैपिडली होगा, बहुत तेज़ी से मोटार डेवलपमेंट होगा और लेटर ईयर्स में थोड़ा सा स्लो डाउन होगा। तो that is a genetic fact. और दूसरी चीज़ जो है locomotion of six to eight year child किस तरह से होता है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है। आप यहाँ पे देखिए कि जो छोटा बच्चा होता है सबसे पहले क्रीपिंग सीखता है, यानी कि रेंगने से पहले का जो स्टेज है, जो जिसे घिसटना कहते हैं, जो क्रीपिंग करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करता है। फिर उसके बाद आता है क्रॉलिंग का स्टेज, जी हाँ, जिसे हम रेंगना कहते हैं। दो घुटनों पर और पैरों पर होकर, दो घुटनों पर और हाथों के ज़रिए से वो आगे बढ़ने की कोशिश करता है किसी चीज़ को पकड़ने, हासिल करने के लिए। और फिर उसके बाद आता है होल्डिंग। जी हाँ, तो ये स्टेज में बच्चा किसी यूँ समझिए बेड हो या चेयर हो या सोफ़ा हो, उसे पकड़कर खड़े होने की कोशिश करता है। और फिर उसके बाद स्टैंडिंग का पीरियड आता है जब वहाँ पर वो पूरा का पूरा लड़खड़ाते हुए खड़ा हो जाता है। और ये वो मोमेंट होता है जब पेरेंट्स उसे देखकर खुशी से दोबाला हो जाते हैं। और उसके बाद आता है स्टैंडिंग के बाद वो वॉकिंग करना शुरू करता है। तो वॉकिंग किसके साथ करता है? वॉकिंग विथ अडल्ट्स करता है। उंगली पकड़ के तूने चलना सिखाया था ना। जी हाँ, तो आप तमाम मलिकाओं को और शहजादों को उंगली पकड़ के जो आप चले हैं, तो उसके बाद होता है वॉकिंग विथ इंडिपेंडेंटली। अब आप तमाम जो है इंडिपेंडेंटली चल रहे हैं, इंडिपेंडेंटली आगे बढ़ रहे हैं और उसके बाद हाँ तो उसके बाद जो और फर्दर डेवलपमेंट होंगे लेटर ईयर्स में, तो वो उस उस टाइम में बच्चा फॉरवर्ड भी आगे जा सकता है और बैकवर्ड भी आ सकता है कंप्लीट बॉडी पे कंट्रोल के साथ। ठीक है, तो ये मोटार डेवलपमेंट फिजिकल ग्रोथ में इस तरह से होता है। और इसमें देखिए ये जो दूसरे स्किल्स है जैसे हॉपिंग है, स्किपिंग है, स्टैंडिंग ऑन वन लेग है और इसी तरह से दूसरे स्किल्स है जो फाइन मोटार स्किल्स और ग्रॉस मोटार स्किल्स के हैं, तैरना है, बॉक्सिंग है या कोई गेम खेलना है, ये सब के सब जेनेटिक जेनेटिकली नहीं आते हैं। तो ये किस तरह से आते हैं, सोचिए ज़रा सोचिए। तो ये आते हैं इंस्ट्रक्शंस एंड ऑब्जर्वेशन से। जब इंस्ट्रक्शंस और ऑब्जर्वेशंस होंगे तो कोई नई स्किल्स जो है सीखी जा सकती हैं। तो ये तो जनरली क्रीपिंग, क्रॉलिंग वगैरह तो ये उम्र के साथ साथ आता है, लेकिन बाज़ चीज़ें जो स्पेशल स्किल्स होंगी उन्हें अक्वायर करना पड़ता है। जी हाँ, फ़न सिखाया नहीं चुराया जाता है। तो आप ऑब्जर्व करके बहुत सारी चीज़ें सीख जाते हैं, ठीक है, है ना। तो आपने अपने ऑब्जर्वेशन से क्या सीखा है मुझे कमेंट्स में बताइए। मैं आपके कमेंट्स का हमेशा बेसब्री से इंतज़ार करता हूँ। I feel good when I see that you people comment. तो कमेंट करना मत भूलिए। चलिए हम बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ मोटार डेवलपमेंट की। मोटार डेवलपमेंट का मैकेनिज्म क्या होता है भाई? तो आमतौर पे जो जेनेटिक कंपोनेंट्स होते हैं वो एज के हिसाब से डेवलपमेंट कर सकते हैं और वो आमतौर पे होता रहता है एज के हिसाब से, तो जिसमें फिजिकल साइज वगैरह भी है। तो आप देखिए आमतौर पे इन्फेंट्स या छोटे बच्चे उम्र के साथ साथ एक सेम पीयर ग्रुप में बढ़ते रहते हैं, लेकिन न्यूट्रिशन, एक्सरसाइज वगैरह जो है, अच्छा न्यूट्रिशन, अच्छा एक्सरसाइज क्या करता है, आपके फाइन मोटर और ग्रॉस मोटर स्किल्स में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट ला सकता है, स्ट्रेंथ बढ़ा सकता है, मसल पावर बढ़ा सकता है और बोन का स्ट्रेंथ भी बढ़ा सकता है। और यही जो जो आ, एक और अहम बात यहाँ पे आपको ये ये जो पॉइंट है ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से काफ़ी अहम है कि जो मोटार डेवलपमेंट होगा उसका पैटर्न होगा पोस्टीरियो एंटीरियरली।
ये एंटीरियर पार्ट और ये पोस्टीरियर पार्ट। तो पोस्टीरियो एंटीरियरली यानी पहले जिस्म का पिछला हिस्सा, I mean the vertebral column जो है वो मजबूत होगा, फिर वहां से सामने का हिस्सा एंटीरियरली यानी सामने की जानिब का हिस्सा मजबूत होगा। तो this is the pattern of motor development और you can say that this is a mechanism of motor development, ठीक है। और इसी तरह से तो ये जो मोटार फंक्शन होंगे, चाइल्डहुड जब एक्सपीरियंस करेगा बच्चा, चाइल्डहुड से होकर गुजरेगा, बचपन से होकर गुजरेगा, तो उस दौर में ये काफ़ी तेज़ी से डेवलप होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और पॉपुलेशन डिफरेंसेस देखते हैं। तो पॉपुलेशन डिफरेंसेस में एक और अहम बात जो सबसे पहले यहाँ पे कही जा रही, girls show advantages small muscle usage and sound. Sound के और स्मॉल मसल यूसेज यानी फाइन मोटर स्किल्स में गर्ल्स बच्चों से ज़्यादा एडवांस होते हैं। कढ़ाई सिलाई हो या कोई स्मूथ डिज़ाइनिंग हो, मेहंदी का डिज़ाइन हो, जी हाँ, तो ये तमाम चीज़ें बॉयज़ से ज़्यादा गर्ल्स में काफ़ी ज़्यादा डेवलप होती हैं। और उसी तरह से कल्चरल या पॉपुलेशन डिफरेंसेस में अगर आप देखें तो पॉपुलेशन में अक्सर आम तौर पे राइट हैंड का यूसेज जो है लिखने के लिए और खाने के लिए होता है बनिस्बत लेफ़्ट हैंड के, जो सैनिटरी यूजेस के लिए हम आमतौर पे यूज़ करते हैं। मोस्ट ऑफ the cases में हर कम्युनिटी में आप देखिए, कोई भी एथनिक ग्रुप में आप देखिए, राइट हैंड खाने के लिए और लेफ़्ट हैंड सैनिटरी पर्पस के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसी तरह से लेग है, फुटबॉल के लिए हम लेग यूज़ करते हैं और बास्केटबॉल के लिए हाथ यूज़ करते हैं। तो और कौन सी चीज़ के लिए क्या यूज़ करते हैं, तो आप कुछ और अपने कमेंट्स के ज़रिए से बताइए। कुछ और चीज़ें अगर आपको पता है या आपको मालूम है तो मुझे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर भेजिए। अब चलिए बात करते हैं इंडिविजुअल डिफरेंसेस की। तो अर्ली ईयर्स में हमेशा याद रखिए, इंडिविजुअल डिफरेंसेस अर्ली ईयर्स में, पैदाइश के पहले सालों में नहीं मालूम किए जा सकते, मालूम नहीं हो सकता है। लेकिन आफ्टर इन्फेंसी, तो जब ये पैदाइश के बाद के जो मरहले होंगे, कुछ सालों बाद या इन्फेंसी ख़त्म हो जाने के बाद इंडिविजुअल डिफरेंसेस खुलकर नज़र आना शुरू होंगे। और अगर उसके साथ साथ हेरिडेटरी और इन्वायरमेंट अच्छा अच्छा इन्वायरमेंट यूँ समझिए शामिल हो जाए तो इंडिविजुअल डिफरेंसेस में और ज़्यादा निखार आएगा, सलाहियतों में, खुसूसियत में, कैरेक्टरिस्टिक्स में, ट्रेट्स में बहुत ज़्यादा निखार आएगा। और ये कब होगा?
प्रैक्टिस ऑब्जर्व, हाँ जी हाँ, प्रैक्टिस और ऑब्जर्वेशन के ज़रिए से इंडिविजुअल डिफरेंसेस को और ज़्यादा निखारा जा सकता है। तो मैं और दो चीज़ें आपको देता हूँ यहाँ पर, दोनों चीज़ों की तारीफ़ें आपको कमेंट में मुझे देना है कि what is what is autism and what is CP, cerebral palsy. Autism क्या है और सेरिब्रल पाल्सी क्या है। तो ऑटिज्म और सेरिब्रल पाल्सी अगर किसी बंदे को हो तो उसका जो पैटर्न होगा मोटर डेवलपमेंट का वो आम बच्चों की तरह नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, उसके डेफिनेशन में ही आपको मालूम होगा। तो चलिए ढूंढिए डेफिनेशन, लीजिए गूगल बाबा की मदद और मुझे कमेंट कीजिए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं।